पृथक निर्वाचन मंडल, जिसके कारण भारत का बंटवारा हुआ। बहुत खतरनाक अस्त्र था ये, जिसको हमेशा अंग्रेजों के द्वारा यूज किया गया। और इसी बात के कारण गांधी जी ने 1932 में भी इसका विरोध किया, जिसके बाद में आप देखते होंगे पूना पैक्ट हुआ। तो आखिर समझते हैं कि कैसे पृथक निर्वाचन मंडल किसी भी देश राज्य को तोड़ सकता है। आप लोगों ने ना इसे रटा होगा, तो चलिए आज इसको समझते हैं। मान लीजिए ये एक कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है और इसमें कई लोग रह रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए, है ना। अब इसमें चुनाव होना है। अब मान लीजिए यहां से एक मिस्टर एक्स और एक मिस्टर वाई दोनों चुनाव लड़ रहे हैं। अब मिस्टर एक्स को अगर वोट जीतने हैं तो इसका बहुमत चाहिए होगा, और मिस्टर वाई को अगर वो चुनाव जीतना है तो इसका बहुमत चाहिए होगा। तो ये दोनों इस सोसाइटी को या इस स्टेट को खुश करने की कोशिश करेंगे और जो भी बात करेंगे वो सभी के विकास के लिए करेंगे, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग यहां अट्रैक्ट हो, या ये चाहेगा ज्यादा से ज्यादा लोग यहां अट्रैक्ट हो। लेकिन वहीं मान लीजिए अभी ऐसा हो जाए कि एक ऐसा हो एरिया और जिसको हम बीच से बांट दें और यहां पर हम माने कि अलग पहचान के लोग रह रहे हैं, वो धार्मिक पहचान हो सकती है और जातीय पहचान हो सकती है। अब मान लीजिए यहां पर अलग लोग रह रहे हैं, समझिएगा, ये कम संख्या में है, ये ज्यादा में है। अब पृथक निर्वाचन मंडल है, तो पृथक निर्वाचन मंडल का मतलब है एक निर्वाचन मंडल ये है और एक निर्वाचन मंडल ये है। अब यहां से दो लोग खड़े होंगे कोई जीतने के लिए, दो या तीन या पांच जो भी हैं, और यहां से अलग खड़े होंगे, और जो यहां से खड़ा होगा वो इन्हीं में से कोई एक होगा। मान लीजिए ये है जेड, अब मान लीजिए ये है ए। मेरी बात समझ में आ रही? तो ये इस समुदाय के लिए खड़े हुए हैं, ये इस समुदाय के लिए खड़े हुए हैं। अब इनको आप जाने दीजिए। अब पर जब जेड और ए के बीच में लड़ाई होगी तो ये जीतना चाहेंगे, और जेड और ए में वही जीतेगा जिसने अच्छा काम किया होगा। और सामान्यतः राजनीति में लोग अपने लाभ के लिए काम करते हैं, तो कोई ना कोई इसमें ट्रिक या कुछ ना कुछ बेवकूफ बनाते हैं। और जब जेड और ए इनके अट्रैक्ट करना चाहेंगे या इन लोगों को यह बताना चाहेंगे कि जेड कहेगा मैं सबसे अच्छा हूं तुम लोगों के लिए और ए कहेगा मैं अच्छा हूं, तो होगा क्या? मान लीजिए जेड थोड़ी धूर्त किस्म का है और ये विकास की बात नहीं करेगा, ये नहीं कहेगा कि मैं तुम्हारे लिए स्कूल कॉलेज बनवाऊंगा, ये कहेगा कि तुम्हें इनसे खतरा है, अर्थात इस बहुमत वाले लोगों से तुम्हें खतरा है और मुझे जिताओ तो मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगा।
अब चूँकि इसको इनसे तो कोई मतलब है नहीं, तो इनके बारे में तो कोई बात करेगा नहीं, तो ये इतने ही लोगों पे ध्यान रखेगा और जेड हमेशा इन लोगों के साथ जहर उगलेगा कि तुम्हें इनसे खतरा, इनसे खतरा, इनसे खतरा। और जब लोगों को डराया जाता है ना, तो लोग बहुत ध्यान से बात सुनते हैं। जैसे मैं यदि अभी आप कह दूँ कि मान लीजिए ऐसा कुछ हो जाएगा, कल से मास्क लगा के फिरना, तो आप लोग मास्क लगाओगे? या ऐसी वैक्सीन लगा लो, कभी कभार तो वास्तविकता होती है, लेकिन मान लो मैं डरवा दूँ, तो आप जब डरते हो तो काम बहुत ध्यान से सुनते हो। जैसे मैं कह दूँ कि सुबह उठना और जो भी कौवा या कुत्ता मिले उसे कुछ खिला देना तो आपका जीवन बच जाएगा, तो आप तुरंत खिला दोगे, या पास हो जाओगे तो भी आप तुरंत कर दोगे। तो आप डरते हो ना, तो ये जेड इस डर के मनोविज्ञान का पूरा फायदा उठाएगा और इनको डराएगा, और जब ये डरेंगे तो ये इसके करीब होंगे और उसके कारण से ये मजबूत हो जाएगा, क्योंकि ये अच्छा था तो मार्केट से बाहर हो जाएगा, और इस तरह से ये एक नेता बनेगा। और ये वही नेता है जिसको हम मोहम्मद अली जिन्ना के नाम से जानते हैं, इसीलिए मैंने धूर्त शब्द यूज किया। मोहम्मद अली जिन्ना कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं करता था जो मुस्लिम को करनी चाहिए। कहीं से वो एक पाक मुसलमान नहीं था, लेकिन धूर्त था, तो क्या हुआ, इतने लोगों को बेवकूफ बना दिया। और धीरे से फिर एक समय ये अलग बन जाएगा और इस तरह से एक नए देश या नए राज्य की घटना होगी। यही चीज गांधी जी को पता था, इसीलिए गांधी जी ने कहा था कि हम जो शेड्यूल कास्ट है उनको एज ए माइनॉरिटी ट्रीट नहीं करेंगे और पृथक निर्वाचन मंडल नहीं देंगे, हम सुधार करेंगे, लेकिन ये सुधार नहीं करेंगे जिससे समाज ही हमारा टूट जाए। वो कहते थे कि हम एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी बनाएँगे जिसमें सब तरह के लोग हों, जिसमें सब तरह के लोग हों। मान लीजिए, ठीक है, मान लीजिए जो रेड कलर है वो शेड्यूल कास्ट का है। अब इसमें सब तरह के लोग हैं, upper caste, lower caste, schedule caste, सब तरह के लोग, लेकिन इसमें खड़ा कौन होगा? केवल कोई शेड्यूल कास्ट का ही, और इसका विरोधी भी जो होगा वो शेड्यूल कास्ट का ही होगा। अब ये दोनों जब चुनाव जीतने की बात करेंगे तो केवल शेड्यूल कास्ट पे फोकस होकर नहीं करेंगे, ये पूरे समाज को एक साथ लेके चलेंगे। हाँ, चूँकि शेड्यूल कास्ट के हैं तो उस वर्ग के दर्द को समझेंगे, उसके सशक्तिकरण पे काम करेंगे, लेकिन समाज के दूसरे लोगों को इग्नोर नहीं कर सकते। और ये आज के समय में भारत में चल भी रहा है। तो ये आपको पता चल गया क्या है पृथक निर्वाचन मंडल क्या था, ये पता चल गया, वो क्यों खतरनाक था, गांधी जी ने उसका क्यों विरोध किया था, गांधी जी और अंबेडकर के बीच में जो डिबेट है उसमें भी वो जुड़ा हुआ है। बाकी अगर आप गांधी और अंबेडकर जी के बारे में गहन अध्ययन करना चाहते हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, उसमें मैंने बहुत विस्तार माध्यम से बताया है कि कैसे गांधी और अंबेडकर विरोधी भी थे, पूरक भी थे, और एक भविष्य में अच्छे भारत के लिए दोनों जरूरी हैं, है ना। वो सब अलग बात है, लेकिन आपको अब समझ में आ गया होगा ना कि पृथक निर्वाचन मंडल क्यों खतरनाक है।